हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi. नमस्कार, Nakshey Par Bharat प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit upadhyay. जैसा कि मैंने वादा किया था कि आज के नक्शे के भारत एपिसोड में हम जानेंगे भा-, हिमालय की नदियों के बारे में। हिमालय के बारे में हम पहली बार पढ़ चुके थे पहले क्लास में कि हिमालय की संरचना कैसे हुई। दूसरे में उसके फैक्चुअल पार्ट को हमने डील कर लिया था कि उसके विभिन्न हिस्से कौन-कौन से हैं, उनकी खासियत क्या है। आज हम बात शुरू कर रहे हैं हिमालय की नदियों के बारे में और हिमालय की नदियों में हम तीन नदी तंत्र देखते हैं, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। सिंधु नदी तंत्र जो हमें पता है कि I T S Z में पश्चिम की तरफ सिंधु नदी, पूर्व की तरफ ब्रह्मपुत्र या सांगपो नदी और मध्य से गंगा नदी का तंत्र पूरा निकलता है। तो आज हम सबसे पहले शुरुआत कर रहे हैं गंगा नदी तंत्र से और अगली क्लास में फिर हम सिंधु और ब्रह्मपुत्र को कवर करेंगे। गंगा नदी तंत्र के बारे में जानते हैं। मुझे उम्मीद है आप में से कई लोगों ने अपवाह तंत्र को ठीक से पढ़ा होगा, अपवाह प्रणाली जानते होंगे, लेकिन अगर नहीं जानते हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है। हम यहाँ उतना उसमें से कवर करने की कोशिश करेंगे जिससे आपकी कॉन्सेप्चुअल कहीं रुकावट ना आए, कॉन्सेप्ट के लेवल पर आपको पता रहे। हालांकि अपवाह प्रणाली अपने आप में बड़ा चैप्टर है। तो आइए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि विशेषताएं क्या हैं हिमालय की नदियों की। हिमालय की नदियां सालों भर पानी से भरी रहती। क्यों भरी रहती हैं? क्योंकि ग्लेशियर से बर्फ पिघलते हैं, इनको सोर्स है, इनका पानी मिलता है। और दूसरा, बारिश होती है। ये हो सकता है कि किसी मौसम में इन नदियों में पानी कम हो और किसी मौसम में ज्यादा हो, लेकिन सालों भर इसमें पानी मिलेगा। ठीक है, सदानीरा है। हिमालय से पहले मुख्य नदियों की उत्पत्ति हुई है। इसका मतलब क्या है कि जब पर्वत से पहले नदियों की उत्पत्ति हुई रहती है तो उसे हम पूर्ववर्ती नदियां कहते हैं। और पूर्ववर्ती नदियां क्या करती हैं? पूर्ववर्ती नदियां अपना रास्ता नहीं छोड़ती। जैसे ये हिमालय बनने से पहले मान लीजिए कि नदी बह रही है और हिमालय का निर्माण शुरू हुआ, फोल्डिंग शुरू हुई, जब यहाँ पहाड़ बनने लगे, ठीक है, और यहाँ बनने की कोशिश करेंगे, और ये कितने दिन में पहाड़ बन जाएंगे? एक दो साल में तो बनेंगे नहीं, कई मिलियन साल लगेंगे पहाड़ बनने में। तो धीरे धीरे जब फोल्डिंग होगी और यहाँ से अपलिफ्टमेंट होना शुरू होगा, पहाड़ बनना शुरू होगा, ये नदी यहाँ जो पहाड़ बनने की प्रक्रिया होगी इसको पूरा नहीं होने देगी और इसको काट देगी।
तो होगा क्या कि इस नदी के दोनों तरफ पहाड़ दिखेगा आपको और बीच में नदी उसको काट कर आगे बढ़ जाएगी, मतलब अपना रास्ता नहीं छोड़ेगी, जो उसका स्लोप था उस स्लोप पर ही आगे बढ़ते रहेगी, जो उसका रास्ता था उसी रास्ते पर आगे बढ़ते रहेगी। तो इसको क्या कहते हैं? पूर्ववर्ती नदियां कहते हैं। और इस पूर्ववर्ती नदी की वजह से क्या होता है, यहाँ एक गॉर्ज का निर्माण हो जाता है। गॉर्ज मतलब ये पहाड़ हो गया, इधर पहाड़ हो गया और बीच में नदी बह रही है इस तरफ, मेरी तरफ, ठीक है। तो मतलब उस तरफ भी बढ़, बढ़ सकती है, लेकिन कहने का मतलब बोर्ड पर ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा बन रहा है फिगर, थ्री डी में इमेजिन कीजिए कि दोनों तरफ पहाड़ है और नदी इस तरफ बह, बह रही है, और इसको हम गॉर्ज कहते हैं या महाखड्ड कहते हैं, ठीक है। अभी हम गॉर्ज की तस्वीर देख लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा आइडिया मिल जाएगा। ये है गॉर्ज, इस तरफ भी पहाड़ ऐसे दिख रहा है, इस तरफ भी पहाड़ दिख रहा है। इस, ये जो पूर्ववर्ती नदी है इसने बीच से इसको जगह नहीं दिया है, काट दिया है, पहाड़ बनने की प्रक्रिया पूरी ही नहीं होने दिया है। तो एक तो बात ये हो गई पूर्ववर्ती नदी वाली। ऐसी कैस कौन कौन सी नदियां हैं? सिंधु, गंगा, सतलज, ब्रह्मपुत्र, ये सारी जो नदियां हैं, काली, गंडक, करनाली, कोसी, ये सारी नदियां पूर्ववर्ती नदियों के उदाहरण हैं, ठीक है। एक और बात कि अधिकतर नदियां इसमें से युवा अवस्था में हैं, जल, इसलिए ये इनमें एनर्जी बहुत ज्यादा है। नदियों का काम क्या होता है? नदियों का काम है इरोजन करना, फिर सेडिमेंट्स को ट्रांसपोर्ट करेंगी, एक जगह से बहाकर दूसरी जगह ले जाएंगी, और फिर डिपॉजिट कर देंगी, निक्षेपण कर देंगी। हिंदी में अगर कहें तो ये निक्षेपण हो गया, ये अपरदन हो गया। इसके लिए शब्द एक जगह से दूसरी जगह, सही शब्द मुझे याद नहीं आ रहा, ठीक है, ट्रांसपोर्ट कराएंगे, परिवहन कराएंगे। लेकिन ये कब होगा? इरोजन कब होगा? इरोजन तब होगा जब नदियां स्लोप से उतरती हैं तो बहुत ज्यादा उनमें वेलोसिटी होती है, बहुत ज्यादा एनर्जी होती है, और जब बहुत ज्यादा एनर्जी होती है तो वो बहुत ज्यादा काटते हुए चलती हैं। लेकिन जैसे ही स्लोप खत्म होने लगता है, फुटहिल्स के पास जैसे ही आती हैं, यहां पर ये जैसे स्लोप खत्म हुआ, और स्लोप कहां तक बने रहेगा? स्लोप रहेगा तभी तो कोई नदी, प्लेन में भी अगर नदी बह रही है तो उसमें एक स्लोप है, तभी तो नदी समुद्र की तरफ जा रही है। अगर सी लेवल पर आ जाएगी तो नदी ठहरी हुई सी लगने लगेगी। लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ पर समुद्र है और ये पहाड़ है और यहाँ से ये सारे सेडिमेंट्स आकर यहाँ इकट्ठा कर दिए नदियों ने और फिर ट्रांसपोर्ट कर रही है इसको किधर, समुद्र की तरफ, और फाइनली समुद्र के पास जाकर डिपॉजिट कर देगी, बीच-बीच में भी डिपॉजिट करते जाएगी। तो जब ये पहाड़ के स्लोप से उतर रही होगी नदी, इसकी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होगी, युवा अवस्था की नदी है, बहुत ताकत है इसमें, वेग बहुत ज़्यादा है, एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो ये इरोजन करते चलेगी, ठीक है, कट करते चलेगी। और जब कट करते हुए जाएगी तो फिर क्या होगा, जब प्लेन पर जाएगी तो इसकी एनर्जी में थोड़ी सी कमी आएगी, क्योंकि स्लोप कम हो गया, और स्लोप कम हो गया तो वेलोसिटी भी इसकी कम हो जाएगी, स्पीड कम हो जाएगी। जब एनर्जी कम होगा तो ये कैरी नहीं कर पाएंगी, इतने बड़े मात्रा में जो सेडिमेंट्स लेकर उतरी है उसको कैरी नहीं कर पाएगी, तो जगह-जगह छोड़ते चलेगी। जगह-जगह जब छोड़ते चलेगी तो धीरे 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 और स्लोप कम होते जाएगा। भाई समुद्र के पास जाते जाते ये स्थिति हो जाएगी कि वहां डिपॉजिट्स ये पूरी तरह से करके अपना माउथ चोक कर लेती है नदी, अपने ही रास्ते में बाधा खड़ा कर देती है और उसके बाद अलग-अलग वितरिकाओं में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, तो फिर डेल्टा बनता है। हम एक एक आकृति देखेंगे, अभी मैं सिर्फ ऐसे ही बता रहा हूं आपको। जहां भी गॉर्ज दिखे इसका मतलब है कि यहां पूर्ववर्ती नदी है, एविडेंस है एक तरीके से गॉर्ज, महाखड्ड, जैसा हमने देखा अभी। तो हिमालय में हमको गॉर्ज दिखते हैं, इसलिए ये एविडेंस है कि हिमालय की कई सारी नदियां पूर्ववर्ती नदियां हैं, ठीक है। वी आकार के घाटी बनाती हैं नदियां, सबसे पहले वी आकार की घाटी बनाती हैं। कैसे बनाती हैं? इस तरह की घाटी बन जाएगी, धीरे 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 काट काट के काट काट के इस तरह की घाटी बन जाएगी और यहां से नदी फ्लो करेगी। गॉर्ज बन जाएगा, रैपिड्स बन जाएंगे। जैसे ऋषिकेश आप जाते हैं जब राफ्टिंग करने के लिए, तो जो ऊपर नीचे इस तरीके से राफ्टिंग होती है ना, वो इसलिए होती है कि वहां रैपिड्स बने हुए हैं। आप उछल रहे हैं, पानी जंप लगा रहा है और आप उसके ऊपर कूद रहे हैं, तो वो रैपिड्स कहलाते हैं, जिसको हिंदी में क्षिप्तिकाएं कहते हैं। फिर वाटरफॉल बन जाएंगे। वाटरफॉल कैसे बनेंगे? मान लीजिए ये लैंड का पार्ट है, अब लैंड के पार्ट में कुछ एरिया जो होगा, ठीक है, माउंटेन है मान लीजिए, इसका कुछ एरिया जो होगा वो बहुत ज्यादा कठोर रॉक से बना होगा, कठोर चट्टानों से बना होगा, और कुछ सॉफ्ट चट्टानों से बना होगा।
ठीक है, इसके ऊपर बह रही है नदी। अब ये नदी क्या करेगी, धीरे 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 यहां से इसको काटना शुरू करेगी। किसको काटेगी? जो कमजोर होगा उसको सबसे ज्यादा दबाया जाएगा। तो कमजोर यहाँ क्या है, सॉफ्ट रॉक कमजोर है तो उसको काटेगी। जो मजबूत चट्टान है उसको नदी नहीं काट पाती है, बहुत कम उसका इरोजन कर पाती है। तो यहां से ये काटना शुरू करेगी नदी, ठीक है। और धीरे धीरे आप देखिएगा कि ये वाला हिस्सा जो है ये खत्म होने लगा। जो सॉफ्ट रॉक्स हैं उनको पूरी तरह से जब हटाने लगेगी तो फिर नदी इस तरीके से नीचे गिरने लगेगी और यहाँ वाटरफॉल बन जाएगा। वाटरफॉल देखते हैं ना, ऊपर से पानी गिर रहा है, अचानक से लगता है जैसे कगार की तरह कटा हुआ है और वहां से पानी इतनी तेजी से गिर रहा है। वो इसीलिए होता है कि वो हिस्सा धीरे धीरे नदी ने ही काट कर खत्म कर दिया है, क्योंकि वो सॉफ्ट रॉक से बना हुआ था। इसी तरह रैपिड की अगर बात करेंगे तो कोई ऐसा अगर माउंटेन का एरिया है जिसमें कुछ हिस्सा हार्ड रॉक का है, फिर थोड़ा सा हिस्सा सॉफ्ट रॉक का है, ठीक है, फिर अगला हिस्सा हार्ड रॉक का है, फिर थोड़ा सा हिस्सा जो है वो सॉफ्ट रॉक का है, ठीक है, फिर ये हार्ड रॉक है। और जाहिर तौर पर नदियों के प्रवाह से क्या सबसे ज्यादा कटेगा? ये वाला हिस्सा इरोजन होगा इसका, ये कटना शुरू होगा। तो एक नदी आई, और ये एक दिन की प्रक्रिया तो है नहीं, आपको पता है कई लाख साल के बाद होता है ऐसा। तो ये नदी यहां से इस वाले हिस्से को काट रही है, कोई और कलर ले लेते हैं, अच्छे से काटेगी फिर, ठीक है। इसको नहीं काट पा रही है तो यहाँ, ठीक है, ऐसे बह रही है, ये स्लोप ज़्यादा नहीं रखना है। फिर यहाँ से इसको काट रही है, अंदर से जाके ऐसे बह रही है। बेसिकली ये चट्टाने हैं, आप ऋषिकेश को इमेजिन कर लीजिए, सीधे सीधे ऋषिकेश में राफ्टिंग का वीडियो देख लीजिए, आपको समझ में आएगा कि रैपिड्स किसको कहते हैं। अब अगला चरण क्या होगा इसका? अगला चरण ये होगा, ये कुछ ऐसी संरचना संरचना चट्टानों की बच जाएगी, ऊपर का हिस्सा कट गया, ठीक है। अब पानी का जो फ्लो है वो यहाँ चट्टानों पर अटखेलिया करने लगेगा, ठीक है।
और जब आप इसमें राफ्टिंग करने के लिए जाइएगा तो वो जो रबर वाली नाव होती है उसमें बैठ जाइएगा, उसमें यहाँ से नीचे अचानक से धम्म से गिरिएगा, राफ्टिंग वाला आपको नीचे गिरा भी देगा, जहाँ थोड़ा सा पानी ऐसे समतल टाइप का रहेगा, फिर बैठाएगा, फिर दो तीन दफे ऐसे ऐसे कीजिएगा, फिर आनंद आ जाएगा, क्योंकि ये रैपिड्स हैं, रैपिड्स का अपना आनंद है, क्षिप्तिकाओं का अपना आनंद है। बात समझ में आ गई? दो चीजें हमने पढ़ लिया, वाटरफॉल और रैपिड्स। और क्या है? और है वी आकार की घाटियां, जो सबसे पहले हमको जानना चाहिए। ये मान लीजिए नदी ने इसको काटना शुरू किया, ऐसे वी आकार की एक छोटी सी घाटी बनी, यहां से मान लीजिए नदी निकल रही है। इसमें दो तरह का कटाव हो रहा है। पहला एक वर्टिकल कटाव हो रहा है इसमें नीचे की तरफ, ठीक है, और दूसरा कटाव कैसे हो रहा है, ऐसे। इसको बोलते हैं वर्टिकल लंबवत और इसको बोलते हैं पार्श्विक। तो ये जो दो तरह का कटाव होता है, शुरुआत में क्या होता है कि यहां पर स्पीड बहुत ज्यादा है, एनर्जी बहुत ज्यादा है, पानी कम है। तो एनर्जी ज्यादा होने की वजह से, वेलोसिटी ज्यादा होने की वजह से ये वर्टिकली बहुत ज्यादा कट करती है शुरू में नदी। लेकिन पानी का वॉल्यूम उतना ज्यादा नहीं है। क्यों ज्यादा नहीं है? क्योंकि अभी ये नदी अपने आसपास से ट्रिब्यूटरीज से नहीं जुड़ी हुई है, इसको बाहर से कहीं पानी नहीं मिल रहा है। प्लेन तक आते आते क्या होगा, उसका बेसिन एरिया बहुत बड़ा हो जाएगा, उसमें बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज का पानी आने लगेगा। तो जब बहुत ज्यादा पानी आने लगेगा तो फिर नदी इसको ओवरलैप करने लगेगी और ये वाला हिस्सा भी काटने लगेगी। लेकिन अभी नदी का पानी कहाँ पर है? अभी नदी का पानी इसमें वर्टिकल काट काट के जितना काटते जा रही है उतना ही नीचे वो बह रही है, आसपास उसके पहाड़ दिख रहे हैं। बात समझ में आ रही है? अगर ये पानी चारों तरफ से आके भर गया, उसकी बहुत सारी सहायक नदियां उसमें आ गई, शामिल हो गई, और ये इस तरीके से भर गया, तो ये इधर भर जाएगा और फिर इसको काटना शुरू कर देगा, इसको इधर काटना शुरू कर देगा, इसको इधर काटना शुरू कर देगा। तो आगे आने वाले समय में इसका शेप क्या हो जाएगा? आगे आने वाले समय में ये शेप प्रॉपर वी आकार का हो जाएगा, बीच से नदी बह रही है, ठीक है। और धीरे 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 जब इसके पानी का वॉल्यूम बढ़ता जाएगा तो फिर एनर्जी है ही, पानी का वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो ये लगभग यू आकार की हो जाएगी, क्योंकि साइड वाला हिस्सा भी कट गया, पार्श्विक अपरदन हो गया, और वर्टिकल तो हो ही रहा है। तो इस कंडीशन में देखते हैं हम कि जब ये यहां से शुरू होता है, एक छोटा हिस्सा पहाड़ का काटती है नदी, उसके बाद फिर उसको वाइड करती है, वी आकार का शेप ले लेती है और फिर यू आकार के शेप में चली जाती है। तो नदियां जब हम पढ़ रहे हैं, अगर हम हिमालय में जाएंगे, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर आप हिमालय में जाएंगे तो आपको क्या-क्या दिखेगा, तो यहाँ वी आकार की घाटियां दिखेंगी, गॉर्ज दिखेगा क्योंकि यहाँ पूर्ववर्ती नदियां हैं। अब क्या है, गॉर्ज हमने देख लिया, गोखुर झील, गोखुर झील भी समझ लेते हैं। मान लीजिए ये पहाड़ है, जब नदी यहां से उतर रही है, पहाड़ से निकल रही है, तो जैसे ही प्लेन एरिया पर ये आएगी, यहां अपने सारे डिपॉजिट्स जमा कर देगी। और डिपॉजिट्स कौन से जमा कर देगी, जो सबसे भारी होंगे। सेडिमेंट्स जो वो लेकर चलती है, क्या वो एक ही तरीके के होते हैं या बहुत तरह के होते हैं? उसमें बड़े टुकड़े भी होते हैं, चट्टान के बड़े बड़े टुकड़े टुकड़े जो रोल करके आप जिससे खेलते हैं, गोल गोल चट्टाने जो अच्छे लगते हैं। चट्टाने अपरदन हो हो के एक बहुत छोटे टुकड़ों में बदल जाते हैं, फिर करते करते अलग अलग शेप में चले जाते हैं, क्ले बन जाते हैं, और यहाँ तक आते आते सैंड में ज़्यादा तब्दील हो जाते हैं। तो यहाँ से ट्रांसपोर्टेशन कर रही है नदी, लेकिन एक बड़ा हिस्सा इसने यहाँ पर डिपॉजिट कर रखा है। जो हिस्सा यहाँ डिपॉजिट कर रखा है वो एक पंखे के समान दिखता है हमको, इसको हम बोलते हैं जलोढ़ पंख। फिर बाकी बीच बीच में डिपॉजिट करते जा रही है, ठीक है। अब जब बीच में नदी ऐसे डिपॉजिट कर रही है अपने रास्ते में, तो मान लीजिए ये नदी है, ये नदी का मुख्य हिस्सा है जो पहले बह रहा है, और एनर्जी क्या होगा, स्लोप के बाद एनर्जी धीरे धीरे कम होते जाएगी, तो अब वो उतना कैरी नहीं कर पाएगी। सबसे पहले बड़ा वाला हिस्सा छोड़ देगी, फिर धीरे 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 छोटे छोटे हिस्से छोड़ते जाएगी, डिपॉजिट करते जाएगी जो सेडिमेंट से, और अल्टीमेटली अपने डेल्टा के पास जाके पूरी तरह से डिपॉजिट कर देगी। तो यहाँ क्या होगा, कुछ हिस्सा यहाँ इसने डिपॉजिट कर दिया, कुछ यहाँ डिपॉजिट कर दिया, ठीक है, कुछ यहाँ डिपॉजिट कर दिया, कुछ यहाँ डिपॉजिट कर दिया।
और जब भी ये सेडिमेंट्स डिपॉजिट करेगी इसका कोर्स बदलने का चांस होगा, मतलब इसका रास्ता बदलने का चांस होगा। तो ये अब ऐसे जाने लगेगी, इसको जहां से रास्ता मिलेगा, ठीक है। अब ये आकार कैसा होते जाएगा, इस तरीके से होते जाएगा। देख रहे हैं ये रास्ता कैसे बन रहा है। अब आने वाले समय में और डिपॉजिट्स होंगे और जहां जहां डिपॉजिट्स होंगे नदियां अपना रास्ता थोड़ा सा बदलना शुरू कर देंगी। जब नदियां अपना रास्ता बदलेंगी तो अल्टीमेटली क्या होना शुरू हो जाएगा, इसी को कहते हैं विसर्पण या फिर मियांडरिंग। तो फिर नदी इस तरीके से दिखने लगेगी, ठीक है। तो ये मियांडरिंग हो रहा है, विसर्पण हो रहा है नदियों का, सांप की तरह ऐसे नदियां दिखती हैं, ठीक। जब इस तरह मियांडरिंग होने लगेगा तो फिर क्या होगा, जो नदी का हिस्सा बाहर की तरफ ये जो हिस्सा है इसमें जो नदी का पानी टकराएगा तो यहां पर कटाव करेगा, इसको काटना शुरू करेगा और अंदर वाले हिस्से में उसकी, उसका फ्लो कमजोर पड़ेगा, धीमा होगा, वहां एनर्जी कम होगा। तो जो बचा खुचा अपना, बचा खुचा इन द सेंस उसके पास सेडिमेंट्स की कमी नहीं है ना, बहुत विशाल मात्रा में सेडिमेंट्स लेके चल रही है। जहां जहां एनर्जी उसको लगता है कि भाई अब एनर्जी नहीं है इसको कैरी करने का, वहां उतना हिस्सा छोड़ते चल रही है, तो यहाँ डिपॉजिट्स होने लगेगा, ठीक है, अंदर वाले हिस्से में। और बाहर वाले हिस्से में क्या हो रहा है, कटाव हो रहा है। इसके बाद क्या होगा, ये और शार्प मिएंडरिंग करना शुरू करेगी डिपॉजिट्स की वजह से, क्योंकि डिपॉजिट्स तो हर जगह ये कर ही रही है। यहाँ मेजर डिपॉजिट्स हो रहा है क्योंकि यहाँ बहुत ज्यादा स्लो है, एनर्जी कम है, तो इसकी मिएंडरिंग और इस तरीके की होने लगेगी। जब मिएंडरिंग बहुत ज्यादा शार्प होने लगेगी तो एक नई चीज बनकर आएगी जिसको कहते हैं गोखुर झील, ठीक है।
अब नदी कुछ इस तरह से बहने लगी है, ये बीच में नदी है, इमेजिन कीजिए कि फिर यहाँ बाहर वाला हिस्सा क्या हो रहा है, कट रहा है, इधर बाहर वाला हिस्सा कट रहा है, अंदर वाले हिस्से में डिपॉजिट्स हो रहा है। धीरे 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 क्या होगा, ये दोनों आपस में मिल जाएंगे, कटते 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 कटते, और जैसे ही इस नदी को यहां से रास्ता मिलेगा, ये नदी सीधी हो जाएगी, फिर से सीधी मतलब ऐसे मिल जाएगी, और ये वाला हिस्सा अलग सा दिखने लगेगा। और इस हिस्से को क्या कहेंगे, इसमें पानी भरा हुआ है, इसको क्या कहेंगे, गोखुर झील। तो हिमालय में इनका मार्ग टेढ़ा मेढ़ा रहता है, जबकि मैदानों में ढाल के हिसाब से ये बहती हैं। मॉनसून के समय जल स्तर और अधिक हो जाता है। अब यही सब आकृतियां जो बनती हैं, जो हमने अभी समझा कि जैसे ये हिमालय है मान लीजिए, तो हिमालय का जो दक्षिणी ढाल है वो मंद है, सॉरी उत्तरी ढाल जो है वो मंद है, हमने देखा था पहले भी, और दक्षिणी ढाल इसका तीव्र है, मतलब हमारी तरफ जो ढाल है वो तीव्र है, जो तिब्बत की तरफ है वो मंद है। जो, जो दक्षिणी ढाल से यहां से नदी उतर रही है, ठीक है, तो सबसे पहले यहां क्या कर रही है, जैसे ही इसका स्लोप चेंज होता है, वो बहुत तेज, उसको एनर्जी कहाँ से मिल रही है, स्लोप की वजह से। जितने स्लोप पर आपको दौड़ा दिया जाए तो आप तेजी से नीचे जैसे चलते जाएंगे, किसी चीज़ को लुढ़का दिया जाए तो अपने आप चलते जाएगा, क्योंकि उसको एनर्जी मिल जाएगा, वेलोसिटी मिल गई है उसको। तो नदियों के साथ भी यही है, स्लोप पर उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है। जैसे ही इनका स्लोप यहाँ ब्रेक होगा, यहाँ पर ये अपने बोल्डर्स को डिपॉजिट कर देंगे, और जब बोल्डर्स को डिपॉजिट कर देंगी तो ये एक पंखे की तरह हो जाएगा, जिसको हम कहते हैं जलोढ़ पंख। देखिए ये पहाड़ है, इन पहाड़ के बीच से नदी निकली, ठीक है, ऐसे बह रही होगी, ठीक है, ऐसे मतलब ऊपर से नहीं अंदर से बह रही होगी। कहीं कहीं खड़े होकर देखते हैं ना पहाड़ पे कि अरे वाह कितना बढ़िया झरना है, तो उसके बीच से कट कटते हुए पानी आ रहा है। तो वैसे ही नदी भी पहाड़ों के बीच से जब निकलती है, यहाँ पर ये अपना डिपॉजिट बोल्डर्स जो हैं वो शुरू करती है डिपॉजिट करना। और ये जो पूरा आकार आप देखेंगे ये एक जलोढ़ पंखे की तरह का आकार बन जाएगा, ठीक है।
एल्यूवियल फैन बन जाएगा। तो यहाँ जलोढ़ पंख या फिर जलोढ़ शंकु बन गया। और जैसा कि मैंने कहा कि यहाँ जब ये उतर रही है तो बहुत ज्यादा फोर्स के साथ क्या कर रही है, वर्टिकल कटाव कर रही है, मतलब वी आकार की शेप लेकर काट रही है चट्टानों को, ठीक है, माउंटेन्स को इस तरीके से काट रही है वी आकार का शेप लेकर। जब बहुत मैच्योर स्टेज में आएगी तो ये यू आकार का, मतलब बहुत समय के बाद अब यू आकार का शेप दिखने लगेगा। तो यहां दिखेगा वी आकार की घाटी जब लंबवत अपरदन हो रहा है। जब स्लोप ब्रेक होगा, रफ्तार कम होगी, एनर्जी कम हो जाएगी, वेग कम हो जाएगा, वेलोसिटी, तो ये यहाँ डिपॉजिट कर देगी और पंखे के समान हो जाएगा, तो फिर इसको जलोढ़ पंख बोलेंगे। अब ढाल मंद हो गया है, ढाल मंद होने के बावजूद सी लेवल तक, यानी समुद्र में जाना है फाइनली नदी को, तो समुद्र तक ढाल हमेशा ऊपर से नीचे ही होगा, मंद हो गया, लेकिन कभी ऐसा नहीं हो सकता कि फ्लैट सरफेस पर सी लेवल के बराबर आ जाए तो नदी जाएगी कैसे। तो मंद ढाल पर ये आगे बढ़ रही है, ठीक है। और जब धीरे-धीरे आगे बढ़ते बढ़ते इसमें पार्श्विक अपरदन हो रहा है, मतलब अब इधर भी कट हो रहा है, मतलब ये एरिया वाइड होते जा रहा है इसका, नदी धीरे-धीरे वाइड होते जा रही है। और एक और बात, ये हो क्यों रहा है, क्योंकि इसकी सहायक नदियां हैं वो भी आकर मिल रही हैं, इसका वॉल्यूम भी अब बढ़ रहा है। तो जो पार्श्विक अपरदन हो रहा है, इसका वॉल्यूम बढ़ रहा है, जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ेगा इसका वेग कम होगा, और जैसे जैसे वेग कम होगा एनर्जी कम होगी, ये डिपॉजिट्स और ज्यादा करेगी, और एक समय के बाद ये इतना डिपॉजिट करने लगेगी कि अपने ही रास्ते को बनाने के लिए इसको अपने डिपॉजिट्स वाली जगहों को छोड़कर अपना रास्ता बनाना पड़ेगा, और फिर वो मिएंडरिंग करने लगेगी, विसर्पण करने लगेगी इस तरीके से। ये मिएंडरिंग एक समय क्या होगा, इतना शार्प हो जाएगा कि जैसा हमने देखा कि गोखुर झील कैसे बनता है, यहां पर आते आते ऐसी संरचना हो जाएगी, ठीक है। और ऐसे करते करते ये वाला हिस्सा अलग ही हो जाएगा और ये सीधा ऐसे निकल जाएगी, मतलब ये गोखुर झील हो जाएगा। फिर आप ऑलमोस्ट प्लेन पर चले आए हैं, समुद्र के पास चले आए हैं, और समुद्र के पास जब एकदम धीरे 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 नदी समुद्र की तरफ जा रही है, सारे डिपॉजिट्स अपने डालते जा रही है, तो नदी बेसिकली क्या कर रही है, समुद्र यहाँ है अगर, ठीक है, और ये नदी है, तो नदी क्या कर रही है, समुद्र के पास ये सारा डिपॉजिट कर रही है, एकदम समुद्र के कॉर्नर पर। इसका भी आकार एक एल्यूवियल फैन की तरह होगा, जलोढ़ पंख की तरह होगा। बस अंतर यह है कि यहाँ ये सी लेवल के पास है, समुद्र के एकदम मुहाने पर आ गया है और वहां पहाड़ से उतरते के साथ लैंड पर है, स्थल पर है, और यहाँ ये सी वाले एकदम कोस्टल पर जाकर यहाँ डाल रही है अपना डिपॉजिट। जब ये डिपॉजिट ऐसे डालने लगेगी तो क्या होगा, एक तरफ से ये डिपॉजिट कर रही है और दूसरी तरफ से समुद्री लहरें इसको काट रही होंगी, तो दोनों के बीच कंपटीशन चल रहा होगा। इसीलिए डेल्टा कई तरह के बनेंगे। वो आप कोर भूगोल में पढ़ते हैं कि डेल्टा इस यहाँ पर कई तरह के बनते हैं। लेकिन हम अगर मोटे तौर पर समझें तो यहाँ पर नदी ने अपना ही रास्ता चोक कर लिया है, और जब ये चोक कर लेगी तो क्या करेगी, प्लेन वाले हिस्से को काटना शुरू करेगी, एक और रास्ता बना लेगी, फिर एक और रास्ता इधर बना लेगी। भाई अपना रास्ता अपने ही बंद कर दिया है ना उसने, उसको खुद ही नहीं पार कर पा रही है, अब उसमें एनर्जी बची हुई नहीं है। तो फिर जहां जहां से थोड़ा थोड़ा रास्ता मिलेगा, बहुत नैरो लाइंस में क्या होगा, आगे बढ़ेगी, मिलना तो समुद्र में ही। तो अल्टीमेटली ये क्या होगा, डेल्टा बन जाएगा नदी का, जैसे सुंदरबन डेल्टा, कहीं का भी डेल्टा, लेकिन सुंदरबन इसका सुंदर उदाहरण है क्योंकि नाम ही सुंदरबन है। तो बात समझ में आ गई आपको, क्या क्या बना दिए भाई हम हिमालय की नदी से, हम लोग वी आकार की घाटी बना दिए वर्टिकल इरोजन के तहत, जलोढ़ पंख और शंकु, यहाँ गॉर्ज भी मिलेगा क्योंकि पूर्ववर्ती नदियां हैं तो गॉर्ज भी बनेंगे, ठीक है। फिर ढाल मंद होगा, यहाँ पर जलोढ़ पंख बन गया, मंद ढाल होगा, विसर्पण होने लगेगा, विसर्पण होगा तो गोखुर झील बनेगी बाद में, और गोखुर झील के बाद निक्षेपण होगा तो डेल्टा बन जाएगा यहाँ एकदम समुद्र के मुहाने पर। देखिए ये है वी आकार की घाटी, इसके तली में ये बह रही है नदी, फिर धीरे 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 ये वी आकार की घाटी इधर भी कटना शुरू होगा, इधर भी कटना शुरू होगा, तो इसका शेप जो है ऐसा होने लगेगा, ऐसा होने लगेगा, फिर धीरे धीरे यू आकार की घाटी में चेंज हो जाएगा। फिर गॉर्ज, पूर्ववर्ती नदियां, यहाँ देख रहे हैं एक तरफ से एकदम खड़ा पहाड़ है, एक तरफ से खड़ा पहाड़ है और बीच में नदी बह रही है, क्योंकि इसने अलाउ नहीं किया है इन माउंटेन्स को बनने के लिए, ये बाद में आए हुए हैं। ये जब बन रहे थे तब जैसे जैसे अपलिफ्टमेंट हो रहा था ये काट के खत्म कर दे रही थी।
पहाड़ ऐसा नहीं है ना कि रात में सोए थे और सुबह उठे तो पहाड़ खड़ा था, ऐसा तो हुआ नहीं। पहाड़ बनने की एक प्रक्रिया हुई ना, प्लेट टकराए, धीरे धीरे फोल्ड हुआ तो फिर पहाड़ बना, कई मिलियन साल लगे पहाड़ बनने में। लेकिन इन नदियों ने क्या किया, पूर्ववर्ती नदियों ने, जो कि पहाड़ बनने से कहीं पहले से हैं, इनके फ्लो ने इसको, इस वाले हिस्से को कभी बनने ही नहीं दिया, तो इसलिए ये गॉर्ज कहलाता है। गॉर्ज का ही एक विस्तृत रूप है, जब बहुत डीप दिखेगा वो कैनियन कहलाता है। कैनियन से हमें यहाँ मतलब नहीं है। फिर हमने देखा कि जब पहाड़ से उतरने के बाद नदियां डिपॉजिट करेंगी अपने बोल्डर्स को, ये सबसे बड़े वाले सेडिमेंट्स होंगे, तो यहाँ पर एक जलोढ़ पंख बन जाएगा, एल्यूवियल फैन बन जाएगा, और ये बड़े बड़े होंगे तो क्या होगा, इसकी पोरस बहुत ही पोरस होंगे, परमिएबिलिटी इनकी बहुत ज़्यादा होगी। और इसमें हम पढ़ते हैं कि इसी को ये भाबर कहते हैं हम इंडिया के संदर्भ में, और यहाँ हम पढ़ते हैं कि नदियाँ विलुप्त हो जाती हैं, इसके अंदर चली जाती हैं। फिर मियांडरिंग होगा, ये इस तरीके से मियांडरिंग होने लगा, ठीक है। ये अपने ही डिपॉजिट्स की वजह से क्या होगा, धीरे धीरे अपना रास्ता चेंज करने लगेगी। और मियांडरिंग होते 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 हमने क्या देखा, बाहर वाला जो हिस्सा होगा यहाँ जाकर नदी का पानी टकराएगा और इसको काटेगा, तो यहाँ इरोजन कर रहा है ये कट बैंक्स पर। और जो अंदर वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, नदी की रफ्तार इस तरफ से दिखाया गया है इसमें, तो यहाँ कट कट कर रहा है और अंदर वाले हिस्से पे डिपॉजिट कर रहा है, यहाँ वाले हिस्से पे कट कर रहा है, अंदर क्या कर रहा है, यहाँ डिपॉजिट कर रहा है, बाहर कट और अंदर डिपॉजिट हो रहा है। तो धीरे धीरे क्या स्थिति बनेगी कि, और मिएंडरिंग शार्प जब होते जाएगा, डिपॉजिट्स बढ़ते जाएंगे, तो धीरे धीरे क्या स्थिति होगी कि ये दोनों कट करते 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 दोनों का पानी मिल जाएगा और ये सीधी नदी सीधा चैनल हो जाएगा। तो जब ये सीधा चैनल हो गया तो ये अलग से एक गोखुर झील बन गया। देखिए यहाँ क्या हुआ, कट करते करते ये दोनों का पानी ऐसे मिल गया, मेंडरिंग वाले दोनों पार्ट का, ये पानी और ये पानी।
और ये एक अलग हिस्सा हो गया जो कि गोखुर झील है, ऑक्स बो लेक कहते हैं इसको। और फिर फाइनली जब समुद्र के पास आप जाएंगे तो नदियां, जैसा मैंने कहा कि अपने ही निक्षेप को अपने माउथ पर चोक कर लेंगी, डिपॉजिट करते जाएंगी। अब उनमें एनर्जी बची ही नहीं है, समुद्र के पास जाते जाते स्लोप एकदम न के बराबर है, अब उनमें बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है, वेलोसिटी नहीं है। अब क्या होगा, वहां पर पूरा का पूरा डिपॉजिट करना शुरू करेंगे। तो जब पूरा का पूरा डिपॉजिट करना शुरू करेंगी तो इनका माउथ चोक होने लगेगा, और माउथ जब चोक होने लगेगा तो फिर इनको अलग अलग रास्ता पकड़ना पड़ेगा समुद्र में जाने के लिए, ठीक है। तो पंखे की तरह, पंजे की तरह डेल्टा बन जाएगा। बात समझ में आ गई? चलिए यहाँ पर एक क्वेश्चन आप सॉल्व करके मुझे बताइए, हिमालयी नदियां भारतीय स्थलाकृति में किस तरह परिवर्तन लाने में सक्षम हैं? ये मेंस के लिए है, विशदीकरण कीजिए। और पीटी के लिए जिसका जवाब आपको देना है मुझे, निम्नलिखित में कौन नदी की निक्षेपण गतिविधियों से संबंधित हैं? जलोढ़ पंख क्या पूछ रहा है? डिपॉजिट की एक्टिविटीज से कौन नदी, कौन सी चीजें संबंधित हैं? जलोढ़ पंख, गोखुर झील, गॉर्ज और डेल्टा। कूट का प्रयोग करना है, एक दो तीन, दो चार, एक दो चार या फिर सभी। और ये आपको हर हाल में कमेंट में बताना है, क्योंकि इसका पूरा कॉन्सेप्ट का जो थोड़ा बहुत ज़रूरी हिस्सा था वो हमने यहाँ पर कर लिया है। आज मेरी भी एनर्जी अच्छी नहीं चल रही है, गला चोक है और तबीयत भी चोक है, तो मैं भी डेल्टा के पास जो नदी की स्थिति होती है वैसी ही स्थिति में हूँ, तो इसलिए आप जवाब ज़रूर दे दीजिएगा, ठीक है। आइए अब देखते हैं गंगा नदी तंत्र के बारे में। गंगा नदी तंत्र में हमको देखना है क्या, गंगोत्री के पास गोमुख से कौन सी नदी निकलती है? भागीरथी। गंगोत्री से भागीरथी नदी निकलती है और एक नदी आती है अलकनंदा, बद्रीनाथ होते हुए। ये दोनों देवप्रयाग में मिलते हैं और देवप्रयाग मिलने के बाद इसको गंगा कहा जाता है। इसके अलावा और भी नदियां इसके आसपास से निकलती हैं, जैसे यमुनोत्री से यमुना निकलती है और ये यमुना गंगा की सबसे महत्वपूर्ण सहायक नदी है, बताने की जरूरत नहीं है। केदारनाथ से होकर मंदाकिनी आती है, ठीक है। बद्रीनाथ से हमने देख लिया अलकनंदा। अलकनंदा में अलग अलग जगहों पर कई सारी नदियां जुड़ती हैं, उनकी सहायक नदियां हैं अलकनंदा की, और वहां पंच प्रयाग बनता है। अलकनंदा में जब अलग अलग नदियां आकर जुड़ती हैं तो पंच प्रयाग बनता है। और कहाँ कहाँ क्या क्या बनता है? विष्णु प्रयाग बनता है सबसे पहले जब धौली गंगा आकर मिलती है, या इसको अलग तरीके से कहें तो विष्णु प्रयाग में धौली गंगा आकर अलकनंदा से मिलती है। नंदाकिनी जब आकर मिलती है अलकनंदा से तो नंद प्रयाग में नंद प्रयाग हो जाता है वो। पिंडार गंगा जब आकर मिलेगी, कहां पर मिलेगी? कर्णप्रयाग में। रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी जो कि केदारनाथ से आ रही है और अलकनंदा, ये दोनों आपस में मिल जाएंगे। और देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी जब मिल जाएंगी तो उसके बाद ये गंगा हो जाएगी। ठीक है, और यमुना के बारे में हमने जान लिया है। आइए गंगा नदी तंत्र। भारत का सबसे बड़ा नदी, नदी बेसिन है, करीब 8.6 लाख स्क्वायर किलोमीटर में यह नदी बेसिन फैला हुआ है। एक बात में आप लोग हमेशा कंफ्यूज हो सकते हैं, सब नहीं होते होंगे, कुछ लोग हो जाते हैं, कि नदी किन किन राज्यों से होकर बहती है ये अलग सवाल है, और नदी का बेसिन एरिया किन किन राज्यों में है ये अलग सवाल है। जैसे गंगा की अगर बात करें तो गंगा कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड से। उत्तराखंड से निकलकर फिर वो उत्तर प्रदेश में, फिर बिहार में, फिर झारखंड में, फिर पश्चिम बंगाल में और फिर बांग्लादेश में चली जाती है। तो कितने राज्यों से होकर गंगा बहती है? अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि कितने राज्यों से होकर गंगा बहती है, तो गंगा 5 राज्यों से होकर बहती है। उत्तराखंड में उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से होकर बहती है, फिर बिहार से होकर बहती है, फिर झारखंड से, झारखंड से बहुत छोटा हिस्सा, वहाँ का एक ज़िला है साहिबगंज ज़िला, वहाँ से होकर निकलती है, टच करके निकलती है एक तरीके से। और फिर वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में। तो ये 5 ही स्टेट हुए जहां से होकर गंगा नदी बहती है। लेकिन अगर मैं कहूं कि गंगा नदी का बेसिन कितने राज्यों में फैला हुआ है तो इसका जवाब कुछ और हो जाएगा। इसमें हिमाचल प्रदेश भी आ जाएगा, इसमें मध्य प्रदेश भी आ जाएगा। क्यों आ जाएगा इस बात को समझिए। जब हम बेसिन की बात करते हैं तो बेसिन में मान लीजिए ये नदी है, अगर नदी किन किन राज्यों से होकर बहती है तो जो जो राज्य से होकर बहती है ऐसे कैलकुलेट कर लीजिए। लेकिन इस नदी में इसकी सहायक नदियां आकर मिली हुई हैं, इन सहायक नदियों की भी कई सारी सहायक नदियां हैं। इनकी सहायक नदियों की भी कई सारी सहायक नदियां हैं। तो बेसिन एरिया किसको कहते हैं या कैचमेंट एरिया किसको कहते हैं? नदी को जितने एरिया से पानी का प्रवाह मिल रहा है, पानी वाटर मिल रहा है, मतलब इस मुख्य नदी को अगर इस नदी से पानी मिल रहा है, क्योंकि ये इसकी सहायक नदी है और ये इसकी सहायक नदी है, तो पानी तो यहाँ से भी आ रहा है, तो इस पूरे को हम कहते हैं कि ये उस नदी का बेसिन एरिया है या फिर ये उस नदी का कैचमेंट एरिया है।
ठीक है, समझ गए। और जब प्रवाह केवल नदी का पूछेंगे तो उसका जवाब अलग हो जाएगा। इसलिए गंगा नदी बेसिन का जो एरिया है वो करीब आठ दशमलव छह लाख स्क्वायर किलोमीटर एरिया है, जबकि नदी कितनी लंबी है? नदी है पच्चीस सौ दस के आसपास, पच्चीस सौ दस किलोमीटर के आसपास लंबी। देखिए इस बेसिन का विस्तार उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, यहाँ उत्तर प्रदेश रिपीट हो गया है, इसको काट लीजिएगा, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल में विस्तारित है। नदी की लंबाई पच्चीस सौ दस किलोमीटर है। कहाँ कहाँ से प्रवाह है इसका? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल। गंगा की शुरुआत होती है भागीरथी के नाम से गोमुख ग्लेशियर से उत्तराखंड में। चलिए देख लेते हैं आप, गंगा की शुरुआत भागीरथी के नाम से गोमुख ग्लेशियर से होती है। ग्लेशियर करीब करीब सात हजार मीटर की ऊंचाई पर है। उद्गम के बाद महाखड्ड यानी गॉर्ज बनेगा, क्योंकि हमने देखा जब गॉर्ज बनता है तो क्या होता है, ये पूर्ववर्ती नदी है इसलिए गॉर्ज बनाएगी, और संकीर्ण घाटियां बनेंगी वी आकार की। ठीक है, देवप्रयाग में अलकनंदा मिलती है इसके साथ, और इसे वहां से गंगा नदी कहते हैं। अलकनंदा पंचप्रयाग बनाती है, ये हम देख चुके हैं। बेसिकली ये गढ़वाल हिमालय से निकलती है, जिस ग्लेशियर की बात कर रहे हैं, गढ़वाल हिमालय में गंगोत्री और काटलिंग हिमनद से भागीरथी निकलती है। गंगोत्री पर आकर इसमें केदार गंगा मिलती है। अब ये सब मैप पर नहीं मिलेगा, ठीक है, ये आपको अपने नोट्स में ही लिखना पड़ेगा और वहां पर ऐसे मार्क कर लीजिएगा मैप पर। झटगंगा भैरव घाटी के पास मिलती है, और ये बहुत याद भी नहीं करना है, बस मैं ऐसे बता रहा हूं। हरसिल एक जगह है वहां पर, हरसिल के पास ककोरागढ़ और जालंधरीगढ़ आकर मिलती हैं, ये सारी नदियां हैं उसकी। जहाला के पास सियानगढ़ मिलती हैं। उत्तरकाशी के पास आसी गंगा नाम की एक नदी मिलती है, और पुरानी टेहरी के पास भील गंगा। तो अगर इसमें से कुछ याद रखना होगा तो उत्तरकाशी में और टेहरी में कौन-कौन सी नदियां भागीरथी से मिलती हैं, बस इतना याद रखिएगा। उत्तरकाशी के पास आसी गंगा और पुरानी टेहरी के पास भील गंगा इसमें आकर मिलती है। इसी तरह अलकनंदा, अलकनंदा का स्रोत जो है उद्गम, वो सतोपथ और खड़क ग्लेशियर के संगम से है। ठीक है, एक जगह है माना, जहां पर ये सरस्वती नदी इससे आकर मिल जाती है। माना के दक्षिण में कुछ न, दूर से बद्रीनाथ से ये गुजरती है अलकनंदा।
गढ़वाल, अच्छा अलकनंदा और मंदाकिनी में भी कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। मंदाकिनी ये है जो कि केदारनाथ से होके आ रही है और अलकनंदा बद्रीनाथ से होके आ रही है। सिर्फ ये ध्यान रखिए कि जब केदारनाथ का हादसा हुआ था तो मंदाकिनी नदी में बाढ़ आ गई थी अचानक से, तो इससे आपको हमेशा ध्यान पे रहेगा। और गढ़वाल हिमालय में अलकनंदा क्या करती है, अलग अलग नदियां मिलती हैं इससे और पंचप्रयाग बनाती हैं। और ये पंचप्रयाग क्या क्या है, इसका कोई कोड अगर हो सके तो बना लीजिए। फर्स्ट लेटर से कुछ ऐसा कोड बना लीजिए जो आपको याद रहे। विष्णु प्रयाग पर धौली गंगा, नंद प्रयाग पर नंदाकिनी, ठीक है, कर्ण प्रयाग पर पिंडार गंगा, रुद्र प्रयाग पर मंदाकिनी, देवप्रयाग में भागीरथी, और उसके बाद ये गंगा बन जाती है। बिना काम के मत आना रुद्रदेव, ठीक है, बिना काम या बिना काम के मत आना रुद्रदेव से वी से विष्णु प्रयाग हो जाएगा, न से नंद प्रयाग हो जाएगा, ठीक है, क से कर्ण प्रयाग हो जाएगा, के मत आना रुद्र, रुद्रप्रयाग और देव देवप्रयाग। बिना काम के मत आना रुद्रदेव या बिना काम के भी आना रुद्रदेव, ऐसा कर लीजिए, ज्यादा पॉजिटिव हो जाएगा। तो हमने बात कर लिया कि भाई गंगा नदी जो है ये गोमुख से यहाँ गंगोत्री भागीरथी निकलती है, भागीरथी में आकर अलग अलकनंदा आकर मिल जाती है और अलकनंदा के मिलने के बाद ये क्या कहलाती है, गंगा कहलाती है। और ये पहाड़ से उतरने के बाद हरिद्वार में प्लेन वाले इलाके पर आकर मिल, शुरू होती है, प्लेन का इलाका शुरू होता है हरिद्वार में। तो प्लेन के इलाके में, मैदानी इलाके में प्रवेश करती है ये हरिद्वार में। फिर इसकी सबसे महत्वपूर्ण सहायक नदी कौन सी है? यमुना, जो कि यमुनोत्री से निकलती है और यह जाकर इससे मिलती है प्रयागराज में, ठीक है। गंगा की सहायक नदियां बहुत सारी हैं, जिसमें ये नदी जो पहली दिख रही है ये रामगंगा है। इसके बाद एक महत्वपूर्ण नदी यहाँ दिख रही है जो घाघरा है। फिर गंडक, एक नदी यहाँ बूढ़ी गंडक मिलेगी, फिर नदी मिलती है कोसी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है क्योंकि ये अपना रास्ता बदलते रहती है, ठीक है, और इसमें बहुत हर साल लगभग बाढ़ आते ही आता है। इसके बाद ये जब कोसी मिल जाती है तो इसमें एक और नदी मिलेगी, महानदी, सॉरी महानंदा, दार्जिलिंग वाले हिस्से से महानंदा आकर मिलती है, ठीक है। और यहाँ फरक्का बांध है वेस्ट बंगाल में, और यहाँ से ये इसके बाद दो वितरिकाओं में बदल बट जाती है। एक बांग्लादेश चली जाती है चूंकि पद्मा है, और दूसरी हुगली है जो वेस्ट बंगाल में मूव कर जाती है, और हुगली नदी जाकर फिर डेल्टा बनाती है। यहाँ पद्मा आगे जाकर मिल जाती है जमुना से, और ये आगे जाकर मिल जाती है मेघना से, और फिर मेघना की ब्रांच आगे डेल्टा बनाती है जिसको कि हम गंगा ब्रह्मपुत्र की डेल्टा कहते हैं। और ये बहुत ही बड़ा एक डेल्टा बनता है जिसको सुंदरबन का डेल्टा कहते हैं। हुगली की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सहायक नदी है दामोदर, ठीक है। इसके अलावा अगर यमुना की बात करें तो यमुना की महत्वपूर्ण सहायक नदी है इंदौर के जानापाव से चंबल नदी, बेतवा, सोन गंगा की सहायक नदी है, जबकि चंबल, बेतवा और यहाँ केन होगा जो कि यमुना की सहायक नदी है। फिर सोन जो कि अमरकंटक से निकलती है, अमरकंटक से निकलकर जाकर पटना के पास मिलती है, ये गंगा की सहायक नदी है। और गंगा की एक और सहायक नदी है जिसको बोलते हैं पुरानी गंगा। इस मैप में मार्क किया है मैंने, ये यहाँ कहीं आकर मिलती है। तो ये इसका पूरा फ्लो चार्ट है। देवप्रयाग में गंगा जब बन जाती है तो ये हरिद्वार के मैदान में प्रवेश करती है। गंगा उतरती कैसे है? पहले उतरती है दक्षिण की तरफ, उद्गम से ये दक्षिण की तरफ आप देखेंगे इसको उतरते हुए, ठीक है। उसके बाद इसका फ्लो दक्षिण पूर्व की तरफ हो जाता है। तो दक्षिण पूर्व में बहते हुए ये प्रयागराज में यमुना के साथ संगम करती है। इस पर कुछ महत्वपूर्ण शहर कौन-कौन से हैं? वाराणसी, मिर्जापुर यूपी में, पटना, मुंगेर, भागलपुर इत्यादि जो हैं वो बिहार में हैं, उनसे गुजरती है। मालदा के पास है फरक्का बैराज, जहां से इसकी भुजाएं बढ़ती हैं। एक भुजा बांग्लादेश में जाती है, इसको पद्मा कहते हैं। दूसरी भुजा दक्षिण पूर्व में हुगली के रूप में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। पद्मा नदी बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र से मिलती है, जो बाद में मेघना से मिलती है और सुंदरबन डेल्टा बनाती है, इसको <clears throat> गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा कहते हैं। अब हुगली की बात कर लीजिए। हुगली नदी पश्चिम बंगाल में हावड़ा, कोलकाता और हल्दिया से गुजरती है। तो ये सारे पोर्ट हैं, आपको पता है। हल्दिया भी पोर्ट है।
ठीक है, <clears throat> Howrah आप जाते होंगे तो हावड़ा ब्रिज हुगली पर ही बना हुआ है। बंगाल में निक्षेपण ज्यादा होने से गंगा नदी का जल बंट जाता है, बहुत ज्यादा डिपॉजिट हो जाता है वहां, तो गंगा नदी का जल बंट जाता है। और जैसा मैंने कहा कि जब अपने डेल्टा के पास गंगा नदी भी अन्य नदियों की तरह माउथ को चोक करती है तो वितरिकाएं बन जाती हैं, इसलिए हुगली और दूसरी वितरिकाओं का निर्माण होता है। इसकी सहायक नदियों में एक तो हमने मार्क कर लिया था दामोदर, इसके अलावा हल्दी, रूपनारायण और मयूराक्षी इसकी मुख्य सहायक नदियां हैं। कोलकाता को बंगाल की खाड़ी से ये कनेक्टिविटी प्रदान करती है। ठीक है, एक अभ्यास प्रश्न देखिए, गंगा नदी उत्तर भारत और दक्षिण भारत के मध्य जनांकिकी अंतराल बनाने में मुख्य भूमिका में है, स्पष्ट कीजिए, ये मेंस के लिए है। और इसका आंसर आपको देना है कि गंगा नदी पश्चिम की तुलना में पूर्व में अधिक चौड़ी होती जाती है, क्यों? पश्चिम में निक्षेपण अधिक प्रभावी है, पूर्व में निक्षेपण अधिक प्रभावी है, पूर्व की तरफ समतलता बढ़ती है, बी और सी दोनों। तो इसका आंसर आपको देना है और ये हम पढ़ चुके हैं। अब गंगा की सहायक नदियां जो हमने लगभग देख ही लिया है, लेकिन नोट्स में आपको मिल जाएगा। दाएं तट से यमुना, सोन, पुरानी गंगा, और बाएं तट से हमने देखा रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी, ठीक है, और महानंदा। देखिए ये है बूढ़ी गंगा। तो दाएं तट से कौन कौन मिल रहा है? इसकी सबसे प्रमुख सहायक नदी यमुना प्रयागराज में, उसके अलावा सोन, सोन कहाँ से निकलती है? अमरकंटक के उससे, पठार से, और ये ओल्ड गंगा या पुरानी गंगा। और ज्यादातर इसकी जो नदियां मिलती हैं सहायक नदियां गंगा की, वो बाएं तट से मिलती हैं। और बाएं तट से एक क्रम आपको याद रखना होता है। सबसे पहले रामगंगा, गोमती, घाघरा, ठीक है, गंडक, बूढ़ी गंडक बिहार में ही, और कोसी नेपाल से आती है, पटना के पास मिलती है, और महानंदा, ठीक है, और इसी के जस्ट आगे है फरक्का बराज, पश्चिम बंगाल, यहीं से एंट्री हो जाती है पद्मा के रूप में। ये बांग्लादेश में एक ब्रांच चला जाता है, एक हुगली के रूप में वेस्ट बंगाल में एक ब्रांच इसका चला जाता है। और वेस्ट बंगाल में जब ये हुगली नदी जाती है तो इसकी मुख्य सहायक नदी कौन सी है? दामोदर नदी।
इसी तरह हमने देखा यमुना, यमुना की सहायक नदी है एक चंबल, सिंध, बेतवा, केन। ठीक है, बेतवा और केन के बीच में इस समय इंटरलिंकिंग परियोजना बहुत ज्यादा चर्चा में है, उसको जरूर देख लीजिएगा, एग्जाम में आ सकता है। तो चंबल, सिंध, बेतवा और केन। चंबल की भी अपनी सहायक नदियां हैं, बनास, जो हम लोग मैप इन न्यूज में लगातार पढ़ते ही रहे हैं, काली सिंध, पार्वती। ठीक है, तो ये इस तरह से पूरा गंगा का स्ट्रक्चर है। यमुना के बारे में जान लीजिए, यमुनोत्री हिमनद, हिमनद से निकलती है, जिस माउंटेन से निकलती है उसका नाम है बंदर पूंछ, और वहां ग्लेशियर भी है। तिरसठ सौ मीटर की ऊंचाई पर है ये, और वो कितने मीटर की, सात हजार से ऊपर मीटर की ऊंचाई पर था गोमुख। नीचे की तरफ बहते हुए मसूरी पर्वत श्रेणी के पास एक नदी है टोंस नदी, तो इससे जाकर टोंस नदी मिलती है मसूरी के पास। ठीक है, ये आती है इस तरफ से, हिमाचल प्रदेश वाला जो बॉर्डर इलाका है इधर से। ठीक है, क्या नदी का नाम है? टोंस। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश थोड़ा सा किलोमीटर्स में लगता है, दिल्ली, उत्तर प्रदेश इत्यादि में इसका प्रवाह है। इत्यादि में क्या इतना ही प्रवाह है, उत्तर प्रदेश के आगे कहाँ प्रवाह रहेगा, प्रयागराज में तो जाकर गंगा से मिल जाएगी। तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली और उत्तर, उत्तर प्रदेश में इसका प्रवाह है। प्रयागराज में गंगा में दाईं तरफ से मिलती है। ठीक है, अधिकतर सहायक यमुना के दाएं तट से हैं, जैसे हमने देखा चंबल, सिंध, बेतवा और केन, ये हम देख चुके हैं। ठीक है, एक नदी हमने देखा यहाँ टोंस नदी मिलती है, चंबल, सिंध, बेतवा और केन। फिर रामगंगा जो कि गंगा की सहायक नदी है, लेफ्ट से पहली नदी जो मिलती है वो रामगंगा मिलती है। रामगंगा पौड़ी गढ़वाल से निकलती है, दूध टोली रेंज से। गंगा की पहली बड़ी सहायक है जो बाएं तट पर आकर मिलती है। ठीक है, लेफ्ट से मिलती है। अल्मोड़ा और पौड़ी जाते हैं ना आप घूमने, काला कलागढ़, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली इत्यादि में इसका प्रवाह है। इसकी सहायक नदियां रामगंगा की हैं खोह, गगन, अरिल, देवहा। ठीक, ये आपको मिल जाएगा, इसको देख लीजिएगा। मुरादाबाद है, ठीक है, रामपुर, बरेली, ये सब इसके प्रवाह में आते हैं। फिर घाघरा नदी है, घाघरा का उद्गम है मानसरोवर से कुछ दक्षिण में ग्लेशियर से, और ये भी पूर्ववर्ती नदी है। ऊपरी प्रवाह में इसे मंचू या करनाली कहते हैं। करनाली नदी को नेपाल में कोरियाला और गंगा मैदान में घाघरा कहते हैं। तो घाघरा का नाम ऊपरी जो अपर रीच है उसमें क्या कहते हैं, मंचू और करनाली, आपने इस वाले में देखा होगा, ये जो घाघरा है इसे यहाँ मंचू और करनाली कहते हैं, ठीक है। और इसी को बाद में गंगा के मैदान में इसको कहते हैं घाघरा। 70 किलोमीटर दक्षिण के बहने के बाद ये नेपाल में प्रवेश करती है, जहां से निकलती है उसके बाद डोरीगंज छपरा, डोरीगंज छपरा में है बिहार में, जहां ये बाएं तट से गंगा में मिल जाती है। तो बहुत लंबा प्रवाह है इसका। सहायक नदी इसकी इसकी जो है शारदा या फिर काली, राप्ती, क्वानो और छोटी गंडक, ये सब इसकी सहायक नदियां हैं, ठीक है। गोमती नदी उद्गम है इसका पीलीभीत उत्तर प्रदेश में, गोमत ताल झील से, गोमती एक्सप्रेस से जाते हैं ना आप लखनऊ, तो पीलीभीत उत्तर प्रदेश में इसका गोमत ताल झील से इसका उद्गम है। घाटी के सहारे यह दक्षिण में बहते हुए सीतापुर, लखनऊ आदि से निकलती है, निकलती है मतलब गुजरती है। गाजीपुर में ये गंगा नदी से मिल जाती है। इसकी सहायक नदियां हैं गचई, साई, जोमकई, बरना, चूहा, गिरी, कटना और कल्याणी। ये सब आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है। ये सीतापुर है यहाँ पर और लखनऊ, ठीक। गंडक नेपाल सीमा के पास से तिब्बत से निकलती है। नेपाल में त्रिशूली के मिलने के बाद ये नारायणी कहलाती है। पटना के पास ये गंगा नदी में उत्तर से मिलती है। गंडक हम देख चुके हैं, हमने देखा गंगा में रामगंगा, गोमती, घाघरा और फिर गंडक, ठीक है। कोसी, जिसको बिहार का शोक कहा जाता है, अरुण कोशी इसका उद्गम है, मतलब तीन मिलती हैं, अरुण कोशी, सनकोसी और तामुर कोसी के मिलने से ये बनती है। अरुण कोसी एवरेस्ट के दक्षिण से निकलती है, ठीक है। पश्चिम की ओर सनकोसी और पूर्व से तामुर कोसी। ये सनकोसी है, ठीक है, और यहाँ तामुर रिवर आ जा रही है और उत्तर से आ जाती है अरुण कोसी। तो ये अरुण कोसी, सनकोसी और तामुर कोसी के मिलने से आगे ये सप्तकोसी रिवर बन जाती है और आगे कोसी कहलाती है। महाभारत श्रेणी के उत्तर में समानांतर बहती है और अरुण नदी के मिलने के बाद इसको सप्तकोसी कहते हैं, ठीक। महाभारत श्रेणी के उत्तर में नेपाल ये हो गया, इसको हमने देखा था ना, हिमालय को इसको में नेपाल वाले इलाके में जब हम वर्गीकरण पढ़ रहे थे तो महाभारत लेख कहते थे, तो महाभारत श्रेणी के उत्तर में समानांतर ये बहती है, ठीक है। और जब अरुण कोसी मिल जाती है तो सप्तकोसी कहते हैं। चलिए, महानंदा उद्गम हमने देख लिया था, दार्जिलिंग हिल्स पश्चिम बंगाल, पूर्वी भारत में गंगा की प्रमुख सहायक नदी है। दक्षिण में बहते हुए बिहार के मैदान और फिर पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है। सहायक नदियां इसकी बलासन, मेची, रतवा और कनकई है।
ठीक है, महानंदा ये रही, दार्जिलिंग हिल से निकलती है और बिहार के मैदान में प्रवेश करके फिर पश्चिम बंगाल में प्रवेश कर जाती है। तो ये पूरा फैक्चुअल पार्ट था और जो शुरू का हिस्सा था वो कॉन्सेप्चुअल पार्ट था। मुझे उम्मीद है कि आपको गंगा के बारे में ठीक ठाक जानकारी हो गई होगी। तो फिलहाल इस क्लास में इतना ही रखते हैं। आज थोड़ी सी तबीयत मेरी ठीक नहीं है, इसलिए थोड़ा एनर्जी लेवल मेरा डाउन है। उम्मीद है अगली क्लास में आपसे अच्छे से मुलाकात होगी। <clears throat> गंगा के बारे में हमने जो भी जानकारियां ली हैं उसका कॉन्सेप्चुअल पार्ट ज़रूर कर लीजिएगा, ये तो आप कर ही लीजिएगा जब पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ कहाँ मिलेगा? Amrit Upadhyay zero zero seven, A M R I T U P A D H Y A Y zero zero seven Telegram channel है और यही मेरे इंस्टा और ट्विटर का चैनल है, आप वहाँ भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए आज इतना ही रखते हैं, फिर अगले क्लास में मुलाकात होगी। ख्याल रखिए, नमस्कार।